नमस्कार दोस्तों, मैं प्रतिभा आप सभी का बहुत स्वागत करती हूँ इस चैनल पे। दोस्तों, आज मैं वीडियो बना रही हूँ aloevera प्लांट पे। ऐसा प्लांट जिसके बारे में लगभग हर कोई या तो जानना चाहता है या जानता है और लगाना भी चाहते हैं लोग इसे अपने घर में। तो इसकी मेडिसिनल वैल्यू, औषधि गुण इतने ज़्यादा हैं कि इसको अपने घर में लगाना चाहिए। इसको लगाना बहुत आसान है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। और एक बार इसको ये देखिए अपने घर में आपने लगा लिया तो अपने आप ही बढ़ते रहते हैं, छोटे-छोटे पौधे इसके निकलते रहते हैं। तो मान लीजिए आपके पास घर में ज़मीन पे जगह नहीं है तो आप इसको छोटे से प्लांटर में लगा सकते हैं, आप इसको बॉटल में लगा सकते हैं, आप इसको छोटे गमले में लगा सकते हैं। अगर आप के पास ये सब भी नहीं है तो घर में जो सामान आता है पॉलीथीन बैग्स में भर के उसमें भी आप इसे लगा सकते हैं। और छोटी सी जगह जहाँ हल्की सी रोशनी सूरज की आती है वहाँ पर भी इसे आसानी से रख सकते हैं। ये प्लांट जो मेरा है यहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती है, पोर्च के नीचे रखा हुआ प्लांट है। फिर भी देखिए ये एक छोटी सी बॉटल में कितने अच्छे से ग्रो कर रहा है। और इसको मैंने बांधा है किस लिए ये मैं बताऊंगी अभी आपको। इसको बांधना बहुत ज़रूरी हो गया था। और देखिए इतनी छोटी सी बॉटल में भी इसकी लीव्स, ये जो पत्तियां हैं ये कितनी थिक है, मोटी हैं। तो आप छोटी सी जगह में भी लगाना चाहें तो आसानी से लगा सकते हैं। और ये देखिए नए पौधे निकलते रहते हैं, तो अब इसको भी मैं शिफ्ट करूँगी किसी और बॉटल में। तो इसकी जो मेडिसिनल वैल्यू है लगभग हर एक कोई जानता होगा, क्योंकि इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। तो अगर आपको कोई चोट है या ज़ख्म है तो उसको ठीक करने में ये मदद करता है। वो इसको लगाने से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है तो ज़ख्म भी जल्दी से ठीक होता है। और कई तरह के हार्मफुल बैक्टीरिया या फंगस से ये लड़ता है तो उसमें भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। और जली अगर आप कहीं पर जल गए हैं तो वहाँ पर भी इसको लगाने से फ़ायदा मिलता है। एलर्जी रिएक्शन में इसका फ़ायदा होता है। अगर एसिडिटी है या अल्सर है और डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। और अगर आपको किसी तरह की स्किन डिजीज़ है, चेहरे पे झाई वगैरह है, तो आप पिंपल्स वगैरह है, तो आप इसको सुबह शाम दिन में दो बार इसके इस जेल को लगाइए तो आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। और अगर डाइजेशन प्रॉब्लम है तो उसको भी ये जल खाने से इसका जो रस निकलता है या जल निकलता है इसकी पत्तियों में से, उसको खाइए सुबह शाम, तो डाइजेशन प्रॉब्लम भी दूर होती है। डायरिया में भी ये मदद करता है। तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है दोस्तों, बहुत ही फ़ायदेमंद पौधा है। इसमें vitamin A, vitamin C, vitamin E और विटामिन बी ट्वेल्व होते हैं। तो ये आपके शरीर के लिए, स्किन के लिए और बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है इसको लगाने से। तो ये हर तरह से फ़ायदेमंद पौधा है और ये एयर प्यूरीफायर भी है, आपके घर की हवा को भी शुद्ध करता है। तो ये देखिए, ये मैंने इसीलिए बांधा था कि ये ना पत्तियां जहाँ पर भी टच हो जाती हैं बॉटल से, वहाँ से अपने आप कटने लगती हैं। बहुत डेलिकेट पत्तियाँ होती हैं, बड़ी कमज़ोर होती हैं, तो ज़रा से दबाव से कट जाती हैं। तो इसीलिए बांध दिया है कि बॉटल के बॉर्डर को टच ना करे, टच करने से फिर ये उस जगह से कट जाएंगी अपने आप ही।
तो अगर आप बड़े प्लांटर में गमले में लगाएंगे तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो उसमें भी आप लगा सकते हैं, ज़मीन में लगा सकते हैं, छोटे प्लांटर में लगा सकते हैं, कैसे भी लगा सकते हैं। इसको बस ओवर वाटरिंग से ही सूखने का डर रहता है। आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये सूख जाएगा, कम पानी से ये जल्दी नहीं सूखता है। कुछ दिन के पानी का अगर आप कहीं जा रहे हैं, गैप कर देंगे तो भी ये अच्छे से चलेगा, लेकिन अगर ज़्यादा पानी देने लगेंगे तो इसके सूखने का डर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और छोटी सी बॉटल में भी देखिए बहुत ठीक मोटी मोटी लीव्स हैं, तो इसे आप किसी भी तरह अपने घर में लगा सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि आप इसमें खूब खाद डालें या कोई नियम है इसका, कुछ भी नहीं। थोड़ी सी अगर रिच सॉइल है आपके पास, अच्छी हेल्दी सॉइल है, तो उसमें आप लगाइए, ये अपने आप धीरे धीरे नए नए पौधे छोटे छोटे निकलते रहेंगे और उन पौधों को भी आप शिफ्ट करते रहिए नए गमलों में। अगर आपके पास छोटा प्लांटर है तो, और अगर आपके पास बड़ा प्लांटर है तो उसी में बढ़ते रहेंगे और आप उसको यूज़ करते रहिए। पत्तियां नीचे से, लेकिन जो भी पत्ती काटें कोशिश करिए बीच से ना काटें, बिल्कुल नीचे जड़ से पत्ती को काटें तो प्लांट देखने में भी खूबसूरत लगेगा और उस पर लोड भी कम रहेगा। तो आप बिल्कुल नीचे जड़ से पत्तियां काटेंगे तो ज़्यादा खूबसूरत लगेगा पौधा देखने में। तो जब भी आप अपनी ज़रूरत के लिए पत्ती काटें तो बिल्कुल जड़ से ही उसको काटें। तो मेडिसिनल वैल्यू तो इसकी जो है वो दोस्तों है ही है, ये देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। ये जो वेरीगेटेड लीव्स लगती हैं इसकी देखने में तो बहुत प्यारी लगती हैं। तो इसे अगर आप घर में कमरे के अंदर रखना चाहते हैं तो ये कमरे के अंदर भी बहुत अच्छे से ग्रो करता है, बशर्ते हल्की लाइट इसको मिलती रहे। इनडायरेक्ट सनलाइट किसी खिड़की के आसपास अगर आप रखेंगे तो ये वहाँ पर भी बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो दोस्तों इसको अपने घर में ज़रूर लगा लीजिएगा, ये बहुत अच्छा प्लांट है। तो मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.